नमस्कार दोस्तों वीडियो देखरों वीडियो को लाइक जरूर करिएगा क्योंकि बात है सिवम दूबे की सिवम दूबे एक ऐसा प्लेयर जिसने हर्दिक पांडया का आप्शन हम लोगों को दे दिया है क्योंकि भाई बंदा दो बार कारनामा कर चुका है एक विकेट लेन खेलतायगी और उसके गे को देखके मज़ा भी आता है दोस्तों और आप लोग का क्या कहना है सिवम दूबे में भी उस बंदे ने 40 बॉलों में 60 रन की खेली थी और टीम को जिताया था नाबाद रहा था और आज के मैच में भी सेम वही काम हुआ है 63 रन की पारी 32 बॉलों में खेली पांच चौके चार्ट चक्के लगा के टीम को जीत दिला दी सिवम दूबे एक ऐसा प्लेयर बनके निकला है जो हम लोग को युराज सिंग की छवी दिखाता है क्योंकि युराज सिंग भी लाइफ्ट हेंडर बैट्स में थे और बहुत ही अच्छे से चक्का मारते थे लंबे लंबे चक्के मारते थे और सिवम दूबे को भी देखती है लगता है लंबे कत्का वो प्लेयर जो युराज सिंग की तरब दिखता है लेकिन बॉलिंग में युराज सिंग हमारे स्पिनर थे और यह हमारे फास्टर है मेडियम प्रेशर तो हम लोग हर्दीक पांडय का एक ऑप्सन इनको मान सकते हैं क्यूए हर्दिक पांडय हमेशा साच चोटी लहते हैं और उसको उनको चोटी लहने के कारण हम लोग सीवंदूबे की तरफ चा सकते हैं क्योंकि सीवंदूबे मुझे एक बैटर आप्शन लग रहा है जो बाॉलिंग भी करा सकता है और बैटिंग भी अच्छी कर सकता है क्योंकि पंदे में वह कमियां नहीं दिख रही हैं जो और प्लेयरों में दिखती हैं जैसे कि क्या सिवं दूबे हर्दिक पांडया ख़ा बैटर आफशन है आप लोग को क्या लगता है कमेंट में जरूर बता धीज़ेगा क्योंकि आप्लोग का कमेंट मेरे लिए बहुत जरूरी है और युराज सिंग् की तरह क कह सकते हो लेकिन एक चीज और है कि सीवम दूगे को निखारने वाले जो हैं वो हैं हमारे महंदर सिंग दोनी जो कि लगातार चन्नेक दर्शन को मौके मिले इससे पहले वो राजस्तान में भी थे लेकिन इस तरीके का कमाल नहीं करके दिखाये थे लेकिन 2019 के बाद से जब इ एक पहले 50 आई हुई थी तो आज जो सीवम दूगे को खेलते हुए देखा तो यूरास सिंग की याद आई क्योंकि इसी तरीके से इतनी ही तेज पारी उन्होंने एक अस्ट्रिया की टींग में टींग के खिलाव लग कि थी कहाया सीवम दूगे को दो मौके मिले और उन्ह इसको आप क्विट नहीं कर सकते हो क्विट नहीं करना भी चाहिए क्योंकि उसको लगातार मौके दीजिए तिलक वर्मा भी आज बाहर बैठे हुए थे मुझे यह देखके बहुत ही अच्छा लगा क्या तिलक वर्मा की जगा आप सिवम दूगे को मौका दो लाफ्ट हें दूबे आजाते तो उनको देख लिजिए तिलक वर्मा को देख लिजिए और नीचे रिंकु सिंग को देख लिजिए फिर अगर कुलदी प्यादाओ को अगर बैटिंग करना थोड़ा बहुत सिखा देते हैं तो कुलदी प्यादाओ भी एक बैट्समेन हमारे पास लेट रहेंगे अब इन जड़ेजा भी एक Batsman Left handed रहेंगे जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है यार पहली बार टीम इंडिया में इतने सारे left handed देखे देख्ते। एक दो एक दो का ही option रहता था दिकतर left-handed वालोगा लेकिन पहली बार ऐसा combination देखने को मिला है comment में आप लोग जरूर बताइएगा कि आप लोग को वीडियो कैसा लगा और क्या आपको लोग को सिवंदुवे की पारी अच्छी लगी क्या उन्होंने ये कार na ना दूसरी बार करके विराट कोली का बराबरी कर लिया है और बहुत अच्छा किया उन्होंने और के वली उराइसिंग उन्स से रबांगे है अगर अगले मैच में भी ऐसा कुछ करना माँ जाते हैं तो तीन बार करके युरासिंग की बडाबरी कर लेंगे जो कि बहुत अच्छी बात रहेगी टीम इंडिया के लिए तो दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर लोगों मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में बाबाय टेक केर